दोस्तों, Indian Coast Guard और tamil nadu forest department ने एक जॉइंट ऑपरेशन में करीबन 200 gunny bag of sea cucumber पकड़े और ये sea cucumber स्मगल करके श्रीलंका भेजा जाया जा रहा था। तो इनकी लागत बताई जा रही है करीबन 8 करोड़ की थी इंटरनेशनल मार्केट में। तो क्या है sea cucumber, क्योंकि अभी न्यूज में आ चुका है तो आपको मालूम होना चाहिए ये प्लांट है, एनिमल है, क्या है, IUCN स्टेटस क्या है, भारत ने इसके प्रोटेक्शन के लिए क्या किया है, क्यों ये इतना महंगा है, क्या कारण है जो ये इतना कीमती है। तो आइए आज इन सब विषय पर हम एक साथ चर्चा करते हैं। तो दोस्तों, मैं Kinjal choudhary स्वागत करता हूं आप सभी का Pathfinder पर। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के बाद आपको पीडीएफ मिल जाएंगे और साथ ही साथ नीचे दी गई मेरी Unacademy प्रोफाइल है जहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके सिवा दोस्तों आपको बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, तो आपकी कोई भी सब्सक्रिप्शन रिलेटेड क्वेरी है तो आप वहां पर पोस्ट कर सकते हैं और उसके बाद मैं आपसे जरूर संपर्क करूंगा। तो दोस्तों न्यूज में क्या है? न्यूज में है Indian Coast Guard और tamil nadu forest department ने जॉइंट ऑपरेशन के अंतर्गत 2 टन, करीबन 200 gunny bag, 2 ton of sea cucumber को सीज किया है और इनकी लागत बताई जा रही है करीबन 8 करोड़ की थी। तो दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं this is sea cucumber, और कहा जा रहा है ये sea cucumber जो 8 करोड़ के थे इनको ट्रांसशिप किया जाना था और भारत के इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री से पार करवा के इंटरनेशनल वाटर्स में मोस्ट लाइकली श्रीलंका भेजा जाया जाना था। तो आपको बता देता हूं यहाँ पे इंटरनेशनल बाउंड्री की जब बात हो रही है तो अंक्लॉस के तहत कैसे इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री बताई जाती है। तो UN convention on the laws of the sea, UNCLOS, इसके तहत अगर आप देखें तो ये हो गया हमारा बेसलाइन जहां पे लैंड है, ठीक है दोस्तों। तो इससे 12 नॉटिकल माइल तक जो समुद्र का पानी है, ये टेरिटरी को क्या कहेंगे, टेरिटोरियल सी। और इसके आगे पूरा का पूरा लैंड, क्या ये जो वाटर है ये पूरा का पूरा क्या कहलाएगा दोस्तों, this is international water. तो 12 नॉटिकल माइल तक टेरिटोरियल सी, 12 नॉटिकल माइल के बाद जितना भी पानी है सब का सब इंटरनेशनल वाटर है दोस्तों। कोई प्रॉपर डेफिनेशन तो नहीं है, लेकिन कुछ अग्रीमेंट्स के तहत यही डेफिनेशन कहा जाता है। International water is beyond 12 nautical miles. तो इंटरनेशनल वाटर का ही एक हिस्सा होता है 12 नॉटिकल माइल तक, जिसे कहते हैं कंटिजुअस जोन, और उसके बाद 200 नॉटिकल माइल वाला ये जो इलाका है this is exclusive economic zone. बाकी इंडिया श्रीलंका की बात करें दोस्तों, तो इंडिया श्रीलंका में यहां पर अगर आप देखें तो India Sri Lanka maritime boundary agreement है, जिसके तहत हम अपना बॉर्डर मैरीटाइम बाउंड्री इस प्रकार से डिफाइन करते हैं। तो दोस्तों बस ये बता दिया आपको, ये आपको जानना चाहिए। तो याद रखिएगा it is governed by Indo Sri Lanka maritime boundary agreement, ठीक है। तो पर्पस था कि भाई यहां से sea cucumber पकड़ के इनको श्रीलंका भेजा जाया जाना था। तो अब आइए अब हम जान लेते हैं sea cucumber है क्या। तो sea cucumber दोस्तों अगर आप देखें तो ये एकिनोडर्म्स की कैटेगरी में एक प्रकार के जानवर हैं, इनवर्टिब्रेट एनिमल हैं। तो एकिनोडर्म क्या होता है दोस्तों? एकिनोडर्म अगर आप देखें तो इस प्रकार के जो जानवर हैं, शायद आपने स्टारफिश देखा हो, वैसे ही sea urchin, sand dollar, sea cucumber, ये सब कौन से ये सब, ये सब कौन से जानवर की कैटेगरी में आएंगे? एकिनोडर्म्स। तो sea cucumber भी एक प्रकार का एकिनोडर्म है। ये मरीन एनिमल है, लेदरी स्किन होता है, ट्यूबुलर बॉडी होती है, ट्यूबुलर लंबाई में बॉडी होती है, छह छह फीट जितना लंबा हो सकता है और 1200 से ज्यादा प्रकार के species of sea cucumber exist करते हैं और ये ओशन के फ्लोर में पाया जाता है, तो जमीन पर बैठा रहता है। तो sea cucumber अगर हम देखें तो ये एल्गी, एक्वेटिक एनिमल्स छोटे छोटे, इन सबको खाता है और जो भी वेस्ट मटेरियल मिल रहा है, ऊपर से कोई डेट्रीटस गिर रहा है ऊपर के वाटर से, तो उसको भी खा लेता है। इसका कोई लिम्ब नहीं होता चलने के लिए, पकड़ने के लिए, आईज नहीं होते, ब्लड नहीं होता। पर दोस्तों इसके पास एक डिफेंसिव एडेप्टेशन होता है। अगर इसको लगता है इसकी जान को खतरा है तो अपने मुंह से ये इस प्रकार का स्टिकी थ्रेड रिलीज करता है। ये आप देख रहे होंगे इस फोटो में। तो ये थ्रेड क्या करता है, तो कोई भी जानवर इसको अगर खाने आता है तो उसको जाके चिपक जाता है और थोड़ी देर के लिए वो जानवर कुछ फंस जाता है इसके इस जाल में। तो बड़ा स्टिकी सा होता है, ये व्हाइट कलर का थ्रेड होता है। तो चलिए आगे देखते हैं sea cucumber क्यों इकोसिस्टम्स के लिए इतना इंपॉर्टेंट है, जिस वजह से जिस वजह से भारत ने इसको इतनी ज्यादा प्रोटेक्शन ऑफर की है। तो दोस्तों अगर हम देखें sea cucumber को, तो ये जब एक्सक्रीट करता है तो उसमें नाइट्रोजन होता है, फास्फोरस होता है। इस प्रकार से जो बेंथिक एनिमल्स हैं उनके लिए ये यहां पर नाइट्रोजन फास्फोरस प्रोवाइड करता है अपने एक्सक्रीटा के थ्रू, और इस प्रकार से उस ओशन फ्लोर में प्रोडक्टिविटी काफी ज्यादा हाई हो जाती है। और बाकी बेंथिक एनिमल्स के लिए भी खाना का खुद खाने की तरह काम करता है। इसके सिवा जब ये नाइट्रोजन फास्फोरस रिलीज करता है तो वहां पर जो ऑटोट्रॉफ्स हैं, फाइटोप्लैंक्टन्स हैं, उनके लिए क्या होगा, उनके लिए न्यूट्रिशन होगी, तो वो प्रोडक्टिविटी बढ़ा देंगे। तो इस प्रकार से ये प्राइमरी प्रोडक्टिविटी अपने इकोसिस्टम की बढ़ा देते हैं। इसके सिवा कहा जाता है कोरल रीफ के प्रिजर्वेशन में भी इनका बहुत बड़ा रोल होने वाला है, क्योंकि दोस्तों ये जो एक्सक्रीट करते हैं नॉर्मल सैंड खाते हैं और उसमें से कैल्शियम कार्बोनेट एक्सक्रीट कर देते हैं, तो यही calcium carbonate coral reef utilise कर सकते हैं रीफ डेवलपमेंट, रीफ बिल्डिंग के लिए कोरल पॉलिप इसे यूज कर सकते हैं। तो इसलिए आप अगर देखें तो ये कोरल रीफ को स्ट्रेंथन करने में भी बहुत लाभदायक स्पीशीज है अगर उनके साथ एग्जिस्ट करे तो।
तो अब क्या कारण है जो इतना महंगा है sea cucumber? तो दोस्तों सबसे पहले तो ये इतना कॉस्टली और इतना एक्सपेंसिव इसलिए है क्योंकि इसमें केमिकल इसके स्किन से रिलीज होता है, वो इसके स्किन के सरफेस से रिलीज होता है। ये केमिकल का नाम बड़ा टेढ़ा मेढ़ा है, सुन लीजिए, फ्यूकोसाइलेटेड ग्लाइकोसमीनोग्लाइकैन। छोड़ दीजिए, नहीं याद होगा, लेकिन बस जान लीजिए कुछ केमिकल है और वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि एशिया में लोग इसका इस्तेमाल करते हैं इस केमिकल का अर्थराइटिस जैसे जॉइंट, घुटनों की जो समस्या होती है उससे रिलीफ पाने के लिए सेंचुरीज से इस ऑयल का इस्तेमाल करते आए हैं। वैसे यूरोप में भी sea cucumber का बहुत ज्यादा उपयोग किया जाता है ब्लड क्लॉट से लड़ने के लिए, उसको रिड्यूस करता है इसका सेवन। वैसे ही कुछ कैंसर से भी लड़ने में लाभदायक होता है sea cucumber. China and South East Asia में भी देखें तो इसको एज अ फूड कंज्यूम किया जाता है। यहां पर आप देख रहे हैं तो ये कुछ जापानीज फूड में आप देख रहे हैं किस तरीके से sea cucumber को यूज किया जा रहा है। तो दोस्तों sea cucumber वैसे टेस्ट में अच्छा नहीं होता है, बहुत कड़वा सा होता है, तो यूजुअली इसको ड्राई करके अन्य सी फूड्स के साथ खाया जाता है। पूरा का पूरा sea cucumber कम ही लोग खाते हैं और इतना महंगा है लोग अफोर्ड भी नहीं करते हैं आसानी से, तो यूजुअली मिक्स करके जैसे चटनी में होता है उस प्रकार से थोड़ा-थोड़ा मिला देते हैं। तो चाइना साउथ ईस्ट एशिया में एज अ फूड कंज्यूम किया जाता है और ट्रेडिशनल मेडिसिन में तो यूज होता ही है, चाइना में भी यूरोप में भी। इसके सिवा दोस्तों भारत से तमिलनाडु से ये श्रीलंका स्मगल किया जाता है और इस प्रकार से हमारा सी जो कुकुम्बर, sea cucumber है तमिलनाडु से अगर आप देखें तो ये श्रीलंका एक्सपोर्ट हो जाता है। तो भारत ने क्या किया है इसके प्रोटेक्शन के लिए, तो सबसे पहले अगर आप देखें तो इसको schedule one of the wildlife protection act में डाला गया है। तो दोस्तों शेड्यूल वन मतलब उसी शेड्यूल में जिसमें लायन है, टाइगर है, तो उन जानवरों के साथ हमने sea cucumber को रखा है, याद रखिएगा। इसके सिवा मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने टोटल बैन लगा के रखा है, आप sea cucumber को कमर्शियली हार्वेस्ट नहीं कर सकते। जैसे मछलियों को हम करते हैं, कुछ जगह पे एक्वा, एक्वाकल्चर करते हैं, वैसे sea cucumber की हार्वेस्टिंग नहीं अलाउड है, ना ही sea cucumber को आप ट्रांसपोर्ट एंड ट्रेड में किसी भी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो schedule one of the wildlife protection act में है। इसके सिवा IUCN की बात करें, IUCN red list की, तो सोलह प्रकार के sea cucumber, उसके सोलह स्पीशीज थ्रेटेंड हैं, जिसमें से सात इंडेंजर्ड है IUCN red list के अंदर, अंदर में और नौ वल्नरेबल हैं। इसके सिवा दोस्तों आपको कहना चाहूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, लक्षद्वीप में दुनिया का पहला sea cucumber कंजर्वेशन एरिया बनाया गया है। क्या नाम है इसका? Doctor K K Mohammed Koya sea cucumber conservation reserve. तो दोस्तों ये आपको याद रखना बहुत जरूरी है। दुनिया का पहला है, कहां पर है? लक्षद्वीप में है। क्या नाम है?
KK Mohammed Koya sea cucumber conservation reserve, doctor KK Mohammed. And sea cucumber अगर हम देखें तो लक्षद्वीप में तो पाए ही जाते हैं, इसके सिवा अंडमान निकोबार में भी पाए जाते हैं, मैंने देखा भी है। और साथ साथ आप अगर देखें तो गल्फ ऑफ मन्नार ये वाले इलाके में भी पाए जाते हैं। अब आपको जूम करके दिखा देता हूं मैं, तो ये हो गया लक्षद्वीप, गल्फ ऑफ मन्नार और ये अंडमान निकोबार, इस इलाके में आपको देखने मिलेंगे। तो दोस्तों आज की क्लास पसंद आई हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें एंड Pathfinder चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जब भी Unacademy आए use the code KC10, क्योंकि जब आप ये कोड यूज करेंगे तो आपको सिर्फ 10% ऑफ नहीं मिलेगा, आपको मेरी मेंटरशिप मिलेगी, हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA, geography optional में कवर करती हुई आपको मिलेगी। इसके सिवा दोस्तों Unacademy मेगा कॉम्बैट है, 10 करोड़ की स्कॉलरशिप प्राइज है। तो दोस्तों वक्त जाया ना करें, जल्दी से जाएं, एनरोल करें। 19 सितंबर सुबह 11 बजे KC10 कोड का इस्तेमाल करें। दोस्तों आइकनिक और प्लस दो प्रकार की सब्सक्रिप्शन है। प्लस सब्सक्रिप्शन की 2 साल की कीमत है चौसठ हजार आठ सौ रुपए यूजिंग दी कोड KC10। 2 साल की आइकनिक की कीमत है एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर रुपए on using the code KC10। इसके सिवा दोस्तों ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन की कीमत है 1 साल की चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए on using the code KC10। 22 सितंबर से नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, तो वक्त जाया ना करें, Unacademy सब्सक्रिप्शन ले, KC10 कोड का यूज करें, क्योंकि आपको मेरी मेंटरशिप भी उसके साथ कॉम्प्लीमेंट्री मिलती है। इसके सिवा दोस्तों जब भी Unacademy आए use the code KC10 and make sure उसके बाद मुझसे संपर्क करें। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, उसमें एक लिंक मिलेगा, उसे फिल जरूर करें। Thank you so much for joining, have a great day and let's crack it.